दोस्तों, अगर आपके बैंक खाते में भी किसान Samman Nidhi yojana के तहत दो हज़ार रुपये का किस्त आपके बैंक खाते में आते हैं तो आप कैसे चेक कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से, और अगर आपके पास किसान कार्ड नहीं है तो आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, वो सारी बातें इस वीडियो में करेंगे। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन के गूगल या क्रोम को ओपन करना है। ओपन करने के बाद इसमें सर्च बार में डीबीटी एग्रीकल्चर आपको टाइप करना है। देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे डीबीटी एग्रीकल्चर सर्च कर दिए और सर्च करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। और आए इस तरह का इंटरफेस आने के बाद आपको सबसे ऊपर वाली जो लिंक है एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, इस पे आपको क्लिक कर देना है। और जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ जो गवर्नमेंट का नोटिस होगा वो यहाँ पे आपको शो हो जाएगा, तो आप पढ़ सकते हैं और इसको प्रोसीड टू होम पेज पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे होम पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे प्रधानमंत्री किसान Samman Nidhi yojana का दो हज़ार रुपये का लाभ अगर आपके बैंक खाते में आते हैं तो आप कैसे चेक कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आपके पास प्रधानमंत्री किसान Samman Nidhi yojana का रजिस्ट्रेशन कार्ड नहीं है वो आप कैसे देखेंगे, वो सारी बातें इस वीडियो में करेंगे। और फ्रेंड्स, आप अपने प्रधानमंत्री किसान Samman Nidhi yojana का बैंक स्टेटस आप अपने मोबाइल फ़ोन में देख सकते हैं कि आपके पास अभी तक कितने किस्त किसान Samman Nidhi yojana के तहत मिल चुका है। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, कई सारे ऑप्शन हैं और यहाँ पे देख सकते हैं जो भी जो भी किसान Samman Nidhi yojana के तहत ऑफर आए हुए हैं, जो भी लाभ अभी चल रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स। अगर आपने किसान Samman Nidhi yojana में रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं तो यहाँ पे अभी कर सकते हैं। और ये देख सकते हैं डीजल अनुदान के लिए आप आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स, प्रधानमंत्री किसान Samman Nidhi yojana आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद देख सकते हैं बीज अनुदान के लिए आप आवेदन कर सकते हैं। और यहाँ पे रबी गेहूं गेहूं के बीज के लिए भी आप यहाँ से आवेदन कर सकते हैं, लेकिन अभी बंद है और जैसे ही चालू होगा तो यहाँ पे यहाँ पे आ जाएगा अप्लाई करने का ऑप्शन। चलिए फ्रेंड्स, अभी आप लोगों को दिखाते हैं कि आप पैसे कैसे चेक कर सकते हैं, आपके बैंक अकाउंट में अभी तक कितने किस्त जारी किया गया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आवेदन की स्थिति पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको करना कुछ नहीं है, आपको यहाँ पे नीचे आना है।
यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, pm Kisan भुगतान की स्थिति पे आपको क्लिक कर देना है और जैसे ही क्लिक करेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पे आपके सामने मोबाइल नंबर या फिर रजिस्ट्रेशन नंबर से आप सर्च करके चेक कर सकते हैं कि आपके बैंक में कितने पैसे आए हैं। तो अगर आपका किसान रजिस्ट्रेशन में जो मोबाइल नंबर दिए हैं वही नंबर यहाँ पे आपको टाइप करना होगा और अगर आपके पास वो नंबर नहीं है तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर पे क्लिक करके फ्रेंड्स आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर टाइप कर देना होगा और नीचे जो यहाँ पे चेप्टा है ये केप्टा इस पे क्लिक करके आपको ये भर देना है और इसके बाद गेट डाटा पे क्लिक कर देना है फ्रेंड्स। तो आपके बैंक में अभी तक किसान Samman Nidhi के तहत जितने भी पैसे आपके अकाउंट में आए हैं वो सारे किस्त यहाँ पे शो हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आप ऐसा करके देख सकते हैं। अभी सर्वर इशू है जिसके वजह से यहाँ पे अभी काम नहीं कर रहा है फ्रेंड्स, तो आप ऐसे कर सकते हैं। और इसके बाद आप चेक कैसे करेंगे फ्रेंड्स आपका रजिस्ट्रेशन, किसान रजिस्ट्रेशन, तो यहाँ पे पंजीकरण पे क्लिक करेंगे और पंजीकरण जाने पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे फ्रेंड्स आपको यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होगा registration ID, Aadhaar number, mobile number. आपके पास अगर आधार नंबर है तो आधार नंबर से चेक कर सकते हैं, मोबाइल नंबर है तो आप मोबाइल नंबर से चेक कर सकते हैं। तो आधार नंबर पे चेक करना है तो आधार पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे आपको आधार संख्या टाइप कर देना होगा फ्रेंड्स। जैसे ही आधार संख्या टाइप करेंगे और यहाँ पे सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पे किसान रजिस्ट्रेशन कार्ड आ जाएगा। फ्रेंड्स मैं अपना इसलिए नहीं टाइप कर रहा हूँ क्योंकि फ्रेंड्स ये पब्लिक हो जाएगा, जिसके वजह से आप अपने मोबाइल फ़ोन में बड़े ही आसानी से देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को यह जानकारी ज़रूर पसंद आया हो। पसंद आया है तो एक लाइक कर दीजिए। यहाँ पे फ्रेंड्स आप मोबाइल नंबर और आधार नंबर दोनों से रजिस्ट्रेशन संख्या आप निकाल सकते हैं किसान रजिस्ट्रेशन कार्ड। तो फ्रेंड्स अगर आप सरकारी सरकारी योजना से संबंधित लाभ सबसे पहले लेना चाहते हैं, किसी भी तरह की योजना की जानकारी सबसे पहले पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स।